Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का वन डे का चार्ट लगा हुआ है और पूरा टॉप डाउन analysis हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो सिंपल हमने कल के analysis वीडियो में यहाँ पर क्या डिस्कशन किया था कि प्राइस ने एक बहुत ही अच्छा इंपल्स मूव लगाया, देन प्राइस यहाँ पर से रिट्रेसमेंट ले रहा है। इसी वजह से स्विंग को हमने एकदम बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगा दिया और प्राइस एग्जैक्टली 0.5 पर यहाँ पर सस्टेन करने का ट्राई कर रहा है। एक्चुअली में प्राइस इस लेवल के अभी नीचे ट्रेड कर रहा है, बट अगर आप यहाँ पर देखो तो प्राइस को डाउन साइड से वीक है। आप कैंडल्स को आप यहाँ पर देख सकते हो कि डाउन साइड से वीक है, इसका मतलब यहाँ पर बाइंग प्रेशर बढ़ रहा है। और अगर आप पूरा भी यहाँ पर थोड़ा सा प्राइस एक्शन देखोगे तो impulse move, retracement, impulse move और यहाँ पर से रिट्रेसमेंट लग सकता है। ऐसे कुछ मार्केट में कंडीशंस बन रही है। तो यही यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम का analysis है। और अगर हम इसी प्राइस एक्शन को थोड़ा सा वन आवर के टाइम फ्रेम में देखेंगे तो सिंपली हमने यहाँ पर और भी फिबोनाची एक्सटेंशन के लेवल डिस्कस किए हुए थे। सिंपल हमने यहाँ पर क्या डिस्कशन किया था कि ये जो इंपॉर्टेंट स्विंग लो है जहाँ पर प्राइस ने प्रीवियसली यहाँ पर सपोर्ट लेने का भी ट्राई किया था, एक बाउंस भी दिखाया था, हमने इस वाले स्विंग लो से लेके इस वाले स्विंग हाई तक फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगा दिया था और ये 1.272 और स्पेशली 1.618 यहाँ पर बहुत ही अच्छे से सपोर्ट का काम कर रहा था। और कल के analysis में मैंने आपको ये बोला था कि आज भी यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट बन सकता है और आप देख सकते हो कि प्राइस ने एग्जैक्टली यहीं पर सपोर्ट लिया और यहीं पर से बाउंस हमें देखने को मिला। अभी हम यहाँ पर ट्रेड किस तरीके से करेंगे, तो सिंपल अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में आ जाएंगे तो आपको दो ही लेवल्स यहाँ पर बताना चाहूंगा। अभी अगर आप देखोगे तो प्राइस यहाँ पर बहुत ही ज्यादा इस वाले जोन में, इस वाले सर्कल में बहुत ही ज्यादा वोलेटिलिटी क्रिएट कर रहा है। इसी वजह से इस वाले एरिया में हमें ट्रेड नहीं करना है। ये जो यहाँ पर वोलेटिलिटी जोन बन रहा है यहाँ पर हमें ट्रेड अवॉइड करना है। सिंपल अगर हमें शॉर्ट कब करना है, जब ये 1.618 का लेवल यहाँ पर से ब्रेकडाउन हो जाएगा तब हम कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। और लॉन्ग कब जाना है, मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि हायर प्रोबेबिलिटी लॉन्ग के ट्रेड्स मेरे लिए 17,140 के ऊपर बनेंगे। मतलब ये वाला जो लेवल है इस लेवल के ऊपर मैं यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन भी है जहां पर price time to time resistance ले रहा है। इसी वजह से जब भी प्राइस यहाँ पर से ऊपर आएगा तो ये रेजिस्टेंस पे रिजेक्शन ले सकता है। यस, इस वाले ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट पे भी एक स्कैल्पिंग का ट्रेड बन सकता है, बट मैं स्कैल्पिंग पे यहाँ पर ज्यादा काम नहीं करता हूँ। इसी वजह से इस लेवल के ऊपर मेरे लिए हायर प्रोबेबिलिटी लॉन्ग का ट्रेड बनेगा और 1.618 के नीचे मेरे लिए हायर प्रोबेबिलिटी शॉर्ट का ट्रेड बनने वाला है। और यही पूरा पूरा analysis बन रहा है निफ्टी में।
अभी अगर हम यहाँ पर से बैंक निफ्टी की बात करेंगे तो बैंक निफ्टी में भी सिमिलर analysis बन रहा था। प्राइस ने यहाँ पर बॉटम से लेके टॉप तक इंपल्स मूव लगाया, देन प्राइस यहाँ पर से रिट्रेसमेंट ले रहा है। इसी वजह से हमने यहाँ पर एकदम बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगा दिया और आप क्लियरली देख सकते हो कि प्राइस 0.382 पर यहाँ पर सपोर्ट ले रहा था, बट फिलहाल इसका ब्रेकडाउन हुआ और प्राइस अभी यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। और अगर यही प्राइस एक्शन को थोड़ा सा अगर हम यहाँ पर जूम करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ये डेली टाइम फ्रेम का ही चार्ट है, सिर्फ मैंने यहाँ पर जूम किया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस को यहाँ पर डाउन साइड पे बहुत ही अच्छे अच्छे विक्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब यहाँ पर भी बाइंग हमें निफ्टी की तरह बैंक निफ्टी में भी दिखाई दे रही है। और अगर हम स्ट्रक्चर को देखेंगे तो स्ट्रक्चर भी impulse move, retracement, impulse move, again यहाँ पर से हमें एक पुल बैक या फिर रिट्रेसमेंट देखने को मिल सकता है। अभी ये प्राइस एक्शन यहाँ पर ये जो आपको वोलेटिलिटी दिख रही है इसको ट्रेड करना इंपॉर्टेंट है। किस तरीके से ट्रेड करना है, सिंपल हमें रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट मार्क कर लेना है। सपोर्ट कौन सा है, सपोर्ट आप सिंपल यहाँ पर देख सकते हो कि 38,700 का सपोर्ट है। ये अगर ब्रेकडाउन हो जाएगा तो ही शॉर्ट करना है, अदरवाइज अवॉइड कीजिए। और एक इंपॉर्टेंट लेवल बताना चाहूंगा, 39,700 का लेवल, ये लेवल अगर ब्रेकआउट हो रहा है ना, देन एंड देन ओनली यहाँ पर से मैं लॉन्ग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा। बहुत ही important Fibonacci plus market profile का लेवल है। अगर प्राइस यहाँ पर से ये ब्रेकआउट कर रहा है तो मैं हायर प्रोबेबिलिटी लॉन्ग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा, अदरवाइज इस वोलेटिलिटी में मैं ट्रेड नहीं करना चाहूंगा। और अगर ये अपसाइड में ब्रेक कर रहा है, मान लेते हैं कि कल प्राइस 39,700 का ब्रेकआउट कर देती है, तो अपसाइड के टारगेट्स या फिर रेजिस्टेंस क्या होंगे, उसके लिए सिंपल हमें क्या करना है, ये जो यहाँ पर डाउनफॉल लगा है इसको सिंपल टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगा देना है और ये 0.382, 0.5, 0.618 हमारे लिए टारगेट्स एंड रेजिस्टेंस का काम करने वाले। अभी आप पूछोगे कि 39,700 जैसे ही ब्रेकआउट होगा ये 0.382 का लेवल है, इसकी चिंता हमें इतनी नहीं करनी है। अगर 39,700 का लेवल ब्रेकआउट हो रहा है ना तो डायरेक्टली आप 0.5 के लिए एम कर सकते हो या फिर इसके बीच में one is to two, one is to three, one is to four के प्लान कर सकते हो, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर ये ब्रेकआउट हो रहा है ना तो 0.382 भी प्राइस इजीली ब्रेकआउट कर देगी। इसी वजह से डायरेक्टली हमें थिंक करना है 0.5 के लिए या फिर 0.618 के लिए, ठीक है। तो यही पूरा पूरा analysis बन रहा है निफ्टी और बैंक निफ्टी का। होप आपको ये पूरा analysis समझ में आ गया होगा, पसंद आ गया होगा। अगर analysis पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और इसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.